कीवर्ड रिसर्च में हमने पहले बात की थी कि कीवर्ड की डिफरेंट टाइप्स होती हैं और डिफरेंट टाइप्स हमें बताती हैं कि हमारे लिए कौन सा कीवर्ड बेहतर है, जिसमें शॉर्ट टेल और लॉन्ग टेल कीवर्ड्स हमने डिस्कस किए थे। उनमें हमने सिंपल क्वेरीज और मनी कीवर्ड्स भी डिस्कस किए थे। इस लेसन में हम बात करेंगे कि वो मनी कीवर्ड्स एक्चुअली फाइंड कैसे करने हैं। आपको याद होगा कि मैंने कहा था कि सिर्फ कीवर्ड्स नहीं आइडेंटिफाई करने, हमने कीवर्ड्स के अंदर उसका मोटिव भी देखना होता है, उसकी इंटेंट भी देखनी होती है। इंटेंट से मुराद कि कस्टमर क्या सर्च करना चाह रहा है और वो क्या माइंड में रखते हुए वो सर्च कर रहा है। तो हमें कुछ कीवर्ड बड़ी क्लियर गाइडेंस दे देते हैं कि हम उस कस्टमर को क्या डिलीवर करेंगे तो वो हमसे सेल ले सकेगा। तो फॉर एग्जांपल अगर कोई मोबाइल फ़ोन सर्च कर रहा है तो हमें ज़्यादा क्लैरिटी नहीं है, लेकिन अगर कोई ब्रांड का नाम लेकर मोबाइल फ़ोन साथ प्राइसेस लिख रहा है तो पॉसिबिलिटी है कि वो शायद उसको ख़रीदना चाहता है, क्योंकि जब वो उसकी प्राइसेस सर्च कर रहा है तो माइट पॉसिबल कि वो जेब में पैसे लेके बैठा हुआ है और उसको वो देख रहा है कि बजट में है या नहीं, और अगर बजट में है तो शायद उसको बाय भी कर ले। तो ऐसे कीवर्ड्स जो अल्टीमेटली आपके बिजनेस को ग्रो करते हैं सेल्स और लीड्स के थ्रू, उनको हम मनी कीवर्ड्स कहते हैं। सो अगर आप अपनी वेबसाइट के लिए काम कर रहे हैं तो भी आपके लिए बड़े इंपॉर्टेंट हैं, और अगर आप किसी क्लाइंट की वेबसाइट के लिए काम कर रहे हैं तो भी ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं। सवाल ये है कि ये होते कहाँ पे हैं और मिलते कैसे हैं। तो मैं आपको इस लेसन में वही बताऊंगा कि किस तरह से हमने जो कीवर्ड रिसर्च की है उसके अंदर हम अपने कीवर्ड्स को क्लासीफाई करेंगे डिफरेंट कैटेगरीज में, और उसमें से हम अंडरस्टैंड करेंगे कि कौन से कीवर्ड्स मनी कीवर्ड्स हैं। अभी तक जो हमने क्लासिफिकेशन की थी उसमें हमने रेलिवेंसी वाइज ये देखा था कि मुझे कौन से कीवर्ड्स चाहिए और कौन से कीवर्ड्स नहीं चाहिए, लेकिन मैं उनमें से ये भी देखूंगा कि मुझे जो चाहिए उनमें से मनी कीवर्ड्स कितने हैं जो एग्जैक्ट इंटेंट क्लियर कर रहे हैं, और कौन से कीवर्ड्स हैं जो चाहिए तो हैं लेकिन मे बी उनमें इंटेंट क्लियर नहीं है। आइए देखते हैं। जैसे कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि मेरे पास वही मोबाइल फ़ोन्स का फोल्डर है और उसमें मैंने एक जो शीट क्रिएट की थी जिसमें मैंने सारे कीवर्ड्स क्लीन किए थे, मैं उसी फाइल को दोबारा ओपन करूँगा। और इसमें मैंने पहले कुछ कीवर्ड्स हाईलाइट किए थे जिसमें ग्रीन कलर का मतलब ये है कि ये वो कीवर्ड्स हैं जो मुझे लगता है कि मेरे बिजनेस से रिलेटेड हैं, और रेड का मतलब ये है कि ये वो कीवर्ड्स हैं जो शायद मुझे नहीं सूट करेंगे या मेरे लिए नुकसानदेह भी हो सकते हैं। तो ये मैंने जब हाईलाइट किए थे तब मैं इनकी रेलिवेंसी चेक कर रहा था। अब इन्हीं कीवर्ड्स में हम कोशिश करेंगे उन कीवर्ड्स को ढूंढने की जिनसे हमें लगता है कि शायद हमें पैसे मिल जाएं। फॉर एग्जांपल अगर आप किसी ब्रांड का मोबाइल बेच रहे हैं तो इसमें सैमसंग मोबाइल प्राइस लिखा हुआ है। अब पॉसिबिलिटी है जो सैमसंग का मोबाइल प्राइस के साथ ढूंढ रहा है वो उसको ख़रीदना भी चाहता हो, लेकिन अगर हम नीचे मूव करें स्क्रॉल करते जाएँ तो आपको जितने लॉन्ग टेल कीवर्ड्स मिलेंगे उनमें इंटेंट ज़्यादा क्लियर होती जाएगी। अब शॉर्ट टेल की ट्रैफिक ज़्यादा होती है इसलिए वो ज़्यादा हाईली सर्च कीवर्ड्स ऊपर आ रहे हैं, लेकिन चूँकि लॉन्ग टेल की सर्चेस कम होती हैं तो हमें थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे जाना पड़ेगा, जहाँ पर हम ये देख सकेंगे कि किन फ़ोन्स की एग्जैक्ट सर्चेज़ हैं या कौन से ऐसे कीवर्ड्स हैं जिन पे हमें एग्जैक्ट पैसे मिल सकते हैं। तो मेरी कोशिश ये है कि मैं उन कीवर्ड्स को निकालूं। फॉर एग्जांपल जैसे कि ये वर्ड लिखा हुआ latest mobile phones with prices and features, ये शायद वो लोग सर्च करें जो कोई फ़ोन ख़रीदना चाहते हैं लेकिन उनको ये नहीं पता कि वो कौन सा फ़ोन ख़रीदना चाहते हैं, तो उनको ये हेल्प चाहिए कि कौन से ऐसे लेटेस्ट फ़ोन हैं जिनकी प्राइसेस भी उनको मिल जाएँ और उनके फीचर्स भी उनको मिल जाएँ, और उस बेस पे वो डिसीजन ले लें कि ये किस तरह से उनको कौन सा फ़ोन सूट करेगा उनके बजट के अंदर। अगर आप इसकी सर्चेज़ देखेंगे तो इसकी सर्चेज़ तकरीबन 10 से 100 हैं। ये सर्चेज़ देखने में तो कम है, लेकिन अगर आप ऐसे हज़ारों कीवर्ड्स की रैंकिंग ले लें तो आप ये 10 से 100 कीवर्ड्स ऐसे कीवर्ड्स हैं जो बेसिकली वो लोग आपको सर्च करते चले जाएंगे और आप उस पर रैंक करते चले जाएंगे। और ये बिल्कुल वो ट्रैफिक है जो आपको अल्टीमेटली पैसे दे सकती है, क्योंकि मोबाइल फ़ोन सर्च करने वाला और latest mobile phone with prices and features ये कीवर्ड सर्च करने वाला, दोनों में फ़र्क ये है कि उसमें एक के पास इंटेंट नहीं है जबकि दूसरे के पास इंटेंट है, और हम समझ सकते हैं कि वो शायद ज़्यादा सीरियस है अपने क्वेरी के बारे में। इसी तरह से एक और कीवर्ड है जिसमें कंपेयर मोबाइल फ़ोन डील्स। अब ये कीवर्ड कौन लोग सर्च कर सकते हैं? अब डील्स एक नई कैटेगरी लॉन्च हो चुकी है। फॉर एग्जांपल जब भी आप डील्स की बात करते हैं तो लोगों के माइंडसेट में होता है कि कोई ऑफ़र मिलने वाली है या कोई डिस्काउंट मिलने वाला है, और ब्रांड्स इस कीवर्ड को बड़ा अच्छी तरह से कैपिटलाइज भी करते हैं। तो अक्सर डील्स इवेंट स्पेसिफिक होती हैं। फॉर एग्जांपल ब्लैक फ्राइडे या न्यू ईयर या कोई और ऐसा इवेंट जैसे कि ईद के दिनों पे ये ब्रांड्स ऑफर्स निकालते हैं, डिस्काउंट देते हैं और डील्स देते हैं। तो कुछ लोग बाकायदा वेट करते हैं उन डील्स का जो सर्टेन मौक़ों पर, जो सर्टेन इवेंट्स पर लोगों को ऑफ़र की जाती हैं, और उससे ये होता है कि वो वेट कर रहे होते हैं कि डील में डिस्काउंट के ऊपर वो मोबाइल ख़रीद लें। इसी तरह से जो हमारे ये कीवर्ड सर्च करने वाले लोग हैं, ये पॉसिबिलिटी है कि ये बड़े हाईली टारगेटेड कीवर्ड्स उनके लिए हैं जो वेट कर रहे थे कुछ महीनों से कि कोई डील लॉन्च होगी तो हम उस डील के ऊपर फ़ोन बाय करेंगे। सो इसको मैं हाईलाइट करूँगा एज अ पॉजिटिव कीवर्ड। मुझे लगता ये है कि अगर मैं इस कीवर्ड पे रैंक कर जाऊँ तो कल को इसको सर्च करने वाले मेरी वेबसाइट विज़िट करेंगे तो माइट पॉसिबल कि वो मुझसे चीज़ भी ख़रीद लेंगे। इसी तरह से एक और कीवर्ड है जिसमें cheap mobile phones for sale. अब ये वो सर्च है जिसमें लोग सेल के लिए चीप मोबाइल फ़ोन मांग रहे हैं। पॉसिबिलिटी ये है कि इनके पास ज़्यादा बजट नहीं है और ये सस्ते फ़ोन देख रहे हैं, और मेरे पास अगर एक चीप मोबाइल फ़ोन्स का यानी कि एक बजट फ़ोन्स का एक पेज बना हो तो उस पर मैं कीवर्ड ऑप्टिमाइज़ करके मैं सारी ट्रैफिक वहाँ गेन करना चाहूँगा, ताकि मुझे ये पता हो कि ये ये लोग वो हैं जो बजट फ़ोन्स देखेंगे तो पॉसिबिलिटी है वो उसको बाय भी कर लेंगे।
मज़ीद चलते हैं नीचे, मैं और देखूंगा कि और किस तरह के पॉसिबिलिटी हैं कि हमें और कौन सा ऐसा कीवर्ड मिले जो एग्जैक्ट हमें मनी कीवर्ड के तौर पे काउंट हो सकता है। अब ये एक और कीवर्ड है जिसका नाम buy mobile phones online at lowest prices. अब इसमें बाय का वर्ड है, तो ये बाय का वर्ड एग्जैक्ट चीज़ ये क्लियर करता है कि जो भी इसको सर्च कर रहा है वो बाय करना चाह रहा है। अब ये वो इंटेंट क्लियर करता है कि ना सिर्फ ये फ़ोन ढूंढ रहा है बल्कि ये फ़ोन ख़रीदने की गर्ज से ढूंढ रहा है, तो मेरे लिए बड़ा रेलिवेंट कीवर्ड हो सकता है। तो मैं इसको शॉर्टलिस्ट करूंगा और मैं कोशिश ये करूंगा कि मैं इसको अपनी वेबसाइट पे ऑप्टिमाइज़ करूं ताकि जब भी कोई बाय लिखे साथ अपनी मोबाइल फ़ोन या मोबाइल फ़ोन से रिलेटेड कीवर्ड्स लिखे उसको मैं मिल जाऊं और मैं उसके अगेंस्ट अपनी सेल्स भी अर्न कर सकूं। ये इंटेंट ही बेसिकली सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि अगर आपको इंटेंट क्लियर हो जाए तो आपको पता चल जाएगा कि कौन चीज़ ख़रीदने की गर्ज से आ रहा है और कौन चीज़ ख़रीदने की गर्ज से नहीं आ रहा। और यही वजह है कि seo इस कदर सक्सेसफुल है, क्योंकि इसमें गूगल आपको ये इंटेंट ही बताता है कि आपको ये डिमांड नज़र आ जाती है कि कितने लोग लेटेस्ट फ़ोन ढूंढ रहे हैं, कितने लोग बजट फ़ोन ढूंढ रहे हैं, कितने लोग स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं। और ये इंटेंट ढूंढना इटसेल्फ एज अ मार्केटर आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जितने अच्छे कीवर्ड्स आप ढूंढ लेंगे उतनी अच्छी आप ऑप्टिमाइजेशन कर सकेंगे और उतनी ज़्यादा सेल्स आप जनरेट कर सकेंगे। जैसा कि मैंने पहले कहा कि आप हर कीवर्ड पे रैंक तो कर सकते हैं, मेहनत लगेगी, टाइम लगेगा, लेकिन अगर आप गलत कीवर्ड पे रैंक कर गए तो मसला ये होगा कि वो लोग तो आपको सर्च कर लेंगे बट वो आपसे बाय नहीं करेंगे, और अगर आपसे बाय नहीं करेंगे सेल्स नहीं होंगी, सेल्स नहीं होंगी तो अल्टीमेटली आपको ये लगेगा कि हमारे लिए seo बेकार है, क्योंकि seo में हम इन्वेस्ट तो कर रहे हैं, या आपके क्लाइंट को ये लगेगा कि हमने आपको हायर किया है या आपके आपको project दिया है, अल्टीमेटली वो फ्लॉप हो रहा है क्योंकि उनको सेल्स नहीं मिल रही, जबकि आपकी मेहनत पूरी होगी कि उनको ट्रैफिक अच्छी दें, बट ट्रैफिक सिर्फ ट्रैफिक नहीं चाहिए, ट्रैफिक बल्कि वो चाहिए जो एक्चुअली आपके कस्टमर ओरिएंटेड हों, जो इस इंटेंट से आ रहे हों कि वो आपसे बाय कर बाय कर सकें। तो मनी कीवर्ड से मुराद वो कीवर्ड्स हैं जो अल्टीमेटली सेल्स ड्राइव करते हैं, और आपका ये काम है कि आप उनको ढूंढें, और मैंने आपको अभी यही बताया कि वो कैसे आप कर सकते हैं।